पूरा वीडियो दिखाते हैं तो गाईज आप देख सकते हैं हमारे गाओं के अंदर हनुमान जनमोच साव कुछ इस तरह मनाया जाता है वाओ ए बगवान दोत दोती है भाई पूब ए इस तरह मनाया जाता है भाई पर ए डपाई दोती हैं झाल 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 अभी आपने जो डेकोरेशन और जो मेनेजमेंट देखा वो हमारे गाओं के सेट यान की कामदार दूद करवाते हैं तो चलिए एक छोटा सा टूर आपको इनकी हवेली का भी देते हैं यह है इनकी मैन एंटरेंस यह हवेली इनके पूर्कों की हवेली है जो कि आज से लगबग 275 साल पुरानी है यह लोग बैसिकली कॉलकाता में रहते हैं लेकिन हनुमान जन्मोसों मनाने हर साल यह खाचरियवास जरूर आते हैं इन्होंने इस गाउं के लिए बहुत कुछ किया है जिसमें मुख्ये 3-4 बड़ी स्कूल बनवाई है और एक बड़ा होस्पिटल बनवाया है जिसकी वज़े से यह लोगों के दिलों में आज भी जिन्दा है जितना यह कमाते हैं उसका 50% यह लोग डोनेट करते हैं और यह परंपरा इनके पूर्कों से चली आ रही है इन्होंने इस गाउं के लिए इतना कुछ किया है जितना कि इस गाउं से जो पॉलिटिक्स में लोग थे वो नहीं कर पाए बलकि उनके पास इन से ज़्यादा पैसा और पावर थी आई होप आप सभी को जो है आज की वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब परके बल आइकन जरूर से प्रेस कर देना तक में जोगी तो नई वीडियो डालो तो उसके जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुँच जाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कमेंटे में जरूर बताना आपको हमारा यह जो मंदिर है यह कैसा लगा